मकाउ तोता दच्छिट अमरीका के जंगलों में पाये जाते हैं दुनिया भर में लोग इस तोते को पीजरे में रखकर पालते हैं मकाउ तोते दिन में सप्रियों होते हैं ये सुरज की पहली किरन के शाहत उठ जाते हैं और चिलाना शुरू करते हैं इसकी अगर आप मकाउ तोते को पालतू बनाते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा मकाउ तोते के रंग भिरंगे सरीर को देखकर आप अश्चर चक्कित हो जाएंगे इसके सरीर पर गहरे, लाल, नीले, हरे और पीले पंख होते हैं मकाउतोते की चोच बहुत कठोर होती है जिससे यह कड़े फलो को भी तोड़ देता है यह आपकी अंगुलियों को भी चोट पहुचा सकते हैं मकाउतोते के पंजे मजबूत पकड़वाले होते हैं क्योंकि यह अकसर पेड़ों पर और पहाडों की धलान पर लटकते रहते हैं मकाउतोते अपने भोजन की तलाश में बंदर से 20 किलोमेटर तक उडान भर सकते हैं यह अपनी भोजन की तलाश में शुबवा में ही निकल पड़ते हैं मकाउतोता पूरी उम्र भर के लिए चूड़ा बनाते है मकाउतोते की कुल सत्रा पर जाती या पाई जाती है मकाउतोते की उम्र बहुत ज्यादा होती है यह सत्तर से असी साल तक जिवित रहते है पालतू मकाउत उते को पालतू बनाने के लिए यह बहुत अच्छी है इससे एकेले बेक्ती को उम्र भर के लिए एक शाथी मिल जाता है मकाउत उते 40 मिल प्रती घंटे की रखतार से उड़ सकते हैं कुछ मकाउत उते की चौच इतनी ताकवत्वर होती है कि वो इश्य नारियल को भी तोड़ सकते हैं